नमस्कार दोस्तों, N.D. GOHIL यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम कक्षा नौ इकाई एक आराधना के स्वाध्याय के प्रश्नोत्तरों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और उनके जवाबों को भी देखेंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। मुख्य प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। तो उसमें पहला सवाल है, कवि नित्य कैसी आराधना चाहते हैं? तो उसका जवाब है, कवि नित्य ऐसी आराधना चाहते हैं जिसमें सत्य, सुंदर और मांगल्य की भावना हो। दूसरा सवाल है, कवि कैसी मनोकामना चाहते हैं? उसका जवाब है, कवि दुखी लोग दुखों से मुक्त हों, ऐसी मनोकामना कवि चाहते हैं। तीसरा प्रश्न है, कवि दुर्बलों के रक्षणार्थ किसकी साधना चाहते हैं? तो उसका जवाब है, कवि दुर्बलों के रक्षणार्थ पौरुष की साधना चाहते हैं। चौथा सवाल है, कवि किसकी अभ्यर्थना करते हैं? तो उसका जवाब है, कवि सबके जीवन में नया प्रकाश आने की अभ्यर्थना करते हैं। पांचवा सवाल, कवि कैसी बंधुता की कामना करते हैं? तो उसका जवाब है, कवि ऐसी बंधुता की कामना करते हैं जिसमें सब स्वतंत्र होकर भी भाईचारे की भावना से जुड़े हों। मुख्य प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो उसमें पहला प्रश्न है, कवि कैसे मांगल्य की आराधना करते हैं? तो उसका जवाब है, मांगल्य अर्थात सबका कल्याण। कवि चाहते हैं कि सब लोग सत्य के मार्ग पर चलें, सबके मन में सुंदर विचार आएं और सब एक दूसरे के कल्याण की बात सोचें। इस तरह कवि सबके कल्याण की कामना करते हुए मांगल्य की आराधना करते हैं। दूसरा प्रश्न है, कवि के अनुसार किसके दुख दूर होने चाहिए? तो उसका जवाब है, कवि के अनुसार लोगों के जीवन में तरह तरह के दुख हैं। इन दुखों से छुटकारा पाने का उन्हें कोई मार्ग नहीं सूझता। उन्हें दूसरों की सहानुभूति भी नहीं मिलती। वे स्वयं अपने दुखों से मुक्त नहीं हो सकते। ऐसे उपेक्षित और असहाय लोगों के दुख दूर होने चाहिए। तीसरा प्रश्न है, कवि की क्या अभ्यर्थना है?
तो उसका उत्तर है, कवि चाहते हैं कि मनुष्य के जीवन में नया प्रकाश आए, वह नई चेतना का अनुभव करे, उसके हृदय में सुंदर और नए विचार हो, उसकी सभी आशाएँ पूरी हो, वह मनुष्यता की पूजा करे, सब लोगों को शौर्य और धैर्य मिले। चौथा प्रश्न है, कवि भेदों को नाश करने की बात क्यों करते हैं? तो उसका उत्तर है, संसार में विज्ञान ने बहुत उन्नति कर ली है, फिर भी दुनिया में ऊंच नीच, जाति पाति, अमीर गरीब आदि कई भेद हैं। इन भेदभावों के कारण मानव समाज में ईर्ष्या, द्वेष और संघर्ष है। इनके कारण मानव एकता में बाधाएँ आती हैं और हमारा विश्व बंधुत्व का सपना पूरा नहीं होता। इसलिए कवि इन भेदों को नाश करने की बात करते हैं। मुख्य प्रश्न तीन, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। तो उसमें पहली पंक्ति है, देह मंदिर चित्त मंदिर एक ही है प्रार्थना, सत्य सुंदर मांगल्य की नित्य हो आराधना। तो आइए अब इस पंक्ति का आशय या समझौती प्राप्त करें। तो इसका उत्तर कुछ इस प्रकार होगा। कवि वसंत बापट बहुत ही उदार हृदय और ऊँची दृष्टि के कवि है। उनके चित्त और देह की बस एक ही प्रार्थना है कि लोग अच्छे कर्म करें, सत्य के मार्ग पर चलें, उनके हृदय में शुभ और सुंदर भावनाएँ हों, लोग स्वार्थ त्याग कर सबके हित की बात सोचे। दूसरी काव्य पंक्तियाँ हैं, भेद सभी अस्त होने बैर और वासना, मानवों की एकता की पूर्ण हो कल्पना, मुक्त हमें चाहे एक ही बंधुता की कल्पना। तो इसका उत्तर है, इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि मनुष्य मनुष्य के बीच के सारे भेदभाव दूर हो जाएँ, किसी की किसी से भी दुश्मनी न हो, लोगों की बुरी इच्छाएँ नष्ट हो, सभी मनुष्य एकता का अनुभव करें। हम स्वतंत्रता और बंधुता की कामना करते हैं। मुख्य प्रश्न चार, काव्य पंक्तियों को पूर्ण कीजिए। तो उसमें पहली काव्य पंक्तियाँ हैं, देह मंदिर चित्त मंदिर एक ही से लेकर पौरुष की साधना तक की काव्य पंक्तियों को पूर्ण करना है। तो आइए उन काव्य पंक्तियों को देखते हैं।
देह मंदिर चित्त मंदिर एक ही है प्रार्थना। सत्य सुंदर मांगल्य की नित्य हो आराधना। दुखियारों का दुख जाए है यही मनकामना। वेदना को परख पाने जगाए संवेदना। दुर्बलों के रक्षणार्थ पौरुष की साधना। दूसरी काव्य पंक्तियां हैं, जीवन में नवतेज हो वहां से लेकर बंधुता की कामना तक की अपूर्ण काव्य पंक्तियों को पूर्ण करना है। तो आइए देखते हैं वे कौन सी पंक्तियां हैं। तो वे पंक्तियां हैं, जीवन में नव तेज हो, अंतरंग में भावना, सुंदरता की आस हो, मानवता की हो उपासना, शौर्य पावे धैर्य पावे यही है अभ्यर्थना, भेद सभी अस्त होवे बैर और वासना, मानवों की एकता की पूर्ण हो कल्पना, मुक्त हम चाहे एक ही बंधुता की कामना। मुख्य प्रश्न पाँच, विरुद्धार्थी शब्द लिखिए। तो दोस्तों यहाँ हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके विरुद्धार्थी शब्द लिखने हैं। तो वे कुछ इस प्रकार है। दुख, तो उसका विरुद्धार्थी या विलोम शब्द है सुख। जीवन, तो उसका विलोम शब्द है मृत्यु। सत्य, तो उसका विलोम शब्द है असत्य। सुंदर, तो उसका विरुद्धार्थी शब्द है कुरूप। अस्त, तो उसका विरुद्धार्थी शब्द है उदय।